Hello welcome back friends, एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस YouTube channel Umesh guru tutorial में। देखिए, कुछ लोगों का सवाल ये रहता है कि आ, वो पूछते हैं हमसे कमेंट में कि आप mobile पे sharing setup के बारे में कुछ हमें बताएं। तो देखिए फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप mobile से work kar sakte hain ya nahi kar sakte hain, mobile पे sharing setup बनाया जा सकता है या नहीं बनाया जा सकता है। तो देखिए फ्रेंड्स, instream ads में अगर आप कॉपीराइट पे काम करना चाहते हैं तो देखिए कि mobile पे भी sharing setup बनाना संभव है, लेकिन आपको जो है एक mobile से काम नहीं चलने वाला है। क्योंकि देखिए फ्रेंड्स, अगर आप एक ही mobile से अगर video को अपलोड भी करते हैं और सेम टू सेम mobile से आप आ, शेयर भी करेंगे तो आपका video वायरल नहीं जाएगा, आपकी रिकमेंडेशन रोक दी जाएगी। क्योंकि फ्रेंड्स देखिए कि आप एक ही mobile फ़ोन का यूज करते हैं और इसी फ़ोन में आपका एक सिम लगा रखते हैं और एक ही सिम कार्ड से आप चाहते हैं कि आप video को भी अपलोड करें और video को अपलोड करने के साथ साथ आपका जो है आ, उसी आईपी एड्रेस से आप शेयरिंग भी करेंगे तो आपका video कभी भी वायरल नहीं हो सकता। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए आपको दो सिम कार्ड की जरूरत हो सकती है। दो सिम कार्ड आपको लेना ही होगा, या फिर दो अगर आपके पास mobile फ़ोन है तब और ज़्यादा बेटर है, तब बहुत ही अच्छा काम है कि आप एक mobile से sharing setup बनाएंगे और दूसरे mobile से video अपलोडिंग एडिटिंग का काम करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस video के जरिए मैं आपको बताऊंगा कि कितने तरीके से आप अपने mobile फ़ोन पर sharing setup को बना सकते हैं और video आपको कौन कौन से ऐप से एडिट करने में बहुत ही आसानी होगी आपके mobile फ़ोन से। अगर आप सेल्फ कंटेंट भी बनाते हैं तो उसके लिए भी आप mobile फ़ोन से काम कर सकते हैं। आप यूट्यूब पे अगर काम करना चाहें तो यूट्यूब पे भी काम कर सकते हैं, Facebook Page के लिए भी आप काम कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस video को एकदम शुरू से लेकर last tak आप देखते रहे। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कौन सा आपको ऐप यूज करना है, कौन से ऐप आपको कहाँ पे मिलेंगे, सभी कुछ मैं अपने इस video में बताऊंगा। देखिए फ्रेंड्स, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे उसे अपलोड नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैं अपलोड करूंगा तो मेरे चैनल पे कम्युनिटी गाइडलाइन का स्ट्राइक आ जाएगा और मेरा चैनल डिलीट भी हो सकता है। इसलिए आए दिन कुछ लोग कमेंट करते हैं कि हमें जो आईडी के बारे में बताएं, मल्टीपल आईडी कैसे बनाते हैं, कैसे निकालते हैं। तो देखिए, इस टॉपिक पे मैं video डाल सकता हूं, लेकिन इस टॉपिक पे मैं video नहीं डालता, इसीलिए कि ये सभी जो चीज़ें हैं कम्युनिटी गाइडलाइन के अगेंस्ट चला जाता है। अगर video में मैं दिखाऊंगा ऐसा करके तो कम्युनिटी गाइडलाइन के अगेंस्ट चला जाएगा। ठीक उसी तरह से mobile शेयरिंग में भी कुछ ऐसी बातें हैं जिससे मैं अपने यूट्यूब चैनल पे नहीं दिखा सकता। हाँ, लेकिन मैं इशारे से आपको बता सकता हूं, अगर आप समझदार होंगे तो आप उसे कर सकते हैं और अपना sharing setup भी बना सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे sharing setup की। तो देखिए, उसके बाद हम एडिटिंग की भी बात करेंगे, कौन से ऐप से आपको बहुत ही आसानी तरीके से आप एडिटिंग कर सकते हैं उसके भी बारे में बात करेंगे, और sharing setup के बारे में बात करेंगे, और आईपी एड्रेस के बारे में हम मैं आपको थोड़ा सा जानकारी देना चाहता हूं कि आईपी एड्रेस होता क्या है। देखिए फ्रेंड्स, आईपी एड्रेस वो होता है कि जब आप सिम कार्ड लेते हैं तो कंपनी आपको एक आईपी एड्रेस प्रोवाइड करती है, और जब आप कुछ भी कोई भी काम करते हैं, कोई इलीगल work करते हैं, तो आपका जो है उसी आईपी एड्रेस के थ्रू आपको पकड़ा जाता है, और आप जो पकड़ में आते हैं आईपी एड्रेस के थ्रू ही आते हैं, क्योंकि आपके नाम से वो रजिस्टर रहता है वो आईपी एड्रेस। तो देखिए कि जब भी आप काम करेंगे, जिस भी वेबसाइट में विजिट करेंगे तो आपका आईपी एड्रेस वहाँ पे जो है देखे जाते हैं कि इस आईपी एड्रेस से इस वेबसाइट पे इतने देर तक ये बंदा रुके हैं और इतने देर तक ये वर्किंग किए हैं। इसीलिए फेसबुक में भी जब आप वीडियो अपलोड करते हैं तो आईपी एड्रेस फेसबुक वाले भी देखते हैं और ठीक उसी आईपी एड्रेस से अगर आप शेयरिंग भी करेंगे तो फेसबुक के पकड़ में तो आएंगे ही। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए आपको दो सिम कार्ड की जरूरत होती है। एक सिम कार्ड से आप वीडियो अपलोड करेंगे और एक सिम कार्ड से आप मल्टीपल आईडी से जो है sharing setup बना सकते हैं। तो देखिए मल्टीपल आईडी में mobile फ़ोन के जरिए कैसे लॉगिन करेंगे, तो देखिए फ्रेंड्स प्ले स्टोर पर जब आप विजिट करेंगे तो पैरेलल ऐप आपको ढेर सारा मिल जाएगा। पैरेलल ऐप के माध्यम से भी आप अपने एक ही ऐप को मल्टीपल ऐप में तब्दील कर सकते हैं, मल्टीपल ऐप बना सकते हैं और एक एक करके सभी में आप लॉगिन करके एक sharing setup तैयार कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, आपको जब ब्राउजर में विजिट करेंगे तो कुछ ऐप क्लोनर भी आपको मिल जाएंगे जो आपके ऐप को मल्टीपल में जो है बना देते हैं और मल्टीपल में बनाने के बाद आप उसमें लॉगिन करके उससे भी आप sharing setup बना सकते हैं। देखिए कुछ ऐप पेड हो सकते हैं और कुछ ऐप फ्री भी हो सकते हैं। तो पेड लेने के लिए आपको पैसे देने होते हैं या फिर अगर तीसरी method का आप यूज करें, टेढ़ी उंगली का अगर आप यूज करना चाहे तो आप कर सकते हैं। अब आप इशारों की बात को भी समझे कि देखिए
तू समझा? हाँ। नहीं तू समझा नहीं।
कुछ आपको एडिटिंग ऐप मिलेंगे जिसके ऐप के ऊपर वाटर मार्क होते हैं। तो देखिए जब आप उसको पे करते हैं तभी वो वाटर मार्क रिमूव होता है। अगर पे नहीं करेंगे तो रिमूव नहीं होगा वो वाटर मार्क। लेकिन अगर आप दिमाग लगाते हैं तो आपको जो है वो मिल सकता है वो ऐप एडिटिंग वाला। मैं देखे उस किसी ऐप का नाम नहीं लूँगा और किसी क्लोनर का भी नाम नहीं लूँगा। आप देखें कि ब्राउज़र की मदद से आप जो है उसे अपने mobile में इंस्टॉल कर सकते हैं और उससे वर्किंग आप कर सकते हैं। तो देखिए पैरेलल ऐप का आप यूज करें, क्लोनर का यूज करें और देखें कि एडिटिंग में आपको ढेर सारा ऐप मिल जाएगा और उस ऐप को जो है आप इंस्टॉल कर सकते हैं अपने mobile फ़ोन के जरिए। तो देखिए mobile फ़ोन में sharing setup बनाना आसान है, वीडियो एडिटिंग भी आसान है। देखिए आप जितना काम अपने लैपटॉप से कर सकते हैं सेम टू सेम उतना ही काम आप अपने mobile फ़ोन के जरिए भी कर सकते हैं। बस इसमें अंतर ये रहता है कि इसमें आपको बहुत ही छोटा-छोटा दिखता है, तो यहाँ पे जो है वर्किंग करने में आपको ज़्यादा समय लग जाता है, लेकिन आप वर्क तो कर सकते हैं mobile फ़ोन में भी। तो देखिए पैरेलल ऐप के माध्यम से आप sharing setup बना सकते हैं, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। और जो है Instream ads पर काम आप जो है mobile फ़ोन के जरिए भी कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अभी तक आपने इस video को देखा है तो इस video से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आप हमसे पूछना चाहते हैं तो डेफिनेटली मेरे कमेंट बॉक्स में आकर पूछ सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे प्राइवेट Facebook Group लिस्ट मिल जाएगा, प्राइवेट WhatsApp Group मिल जाएगा और साथ ही मेरा Facebook Page भी मिल जाएगा। वहाँ भी आप हमें ज्वाइन करके वहाँ भी हमसे सवाल आप पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के video में इतना ही। तो मिलते हैं एक पावरफुल एजुकेशनल video के साथ। तब तक के लिए बाय।